नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। हर बार आम का सीज़न आता है और सिर्फ हम आम का रस बनाकर पीते हैं और बस ऐसे ही सीज़न चला जाता है। मैंने सोचा इन सबसे कुछ अलग Korean mango milk बनाते हैं। आम रस से कुछ अलग भी हो जाएगा और पीने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो उसके लिए आपको ले लेना है एक आम, इसे अच्छे से वॉश कर लेना है और इसके ऊपर का जो छिलका है ना वो इस तरह से निकाल लेना और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो यहाँ पर आम जो है ना मेरा काफ़ी मीठा है और इस तरह से टुकड़े काट लिए। अब पैन में भी आम के टुकड़े डाल देंगे, साथ ही साथ दो चम्मच चीनी डाल देंगे। आप आम को चख लीजिएगा, मेरा काफ़ी ज़्यादा मीठा है इसलिए मैंने थोड़ी ही डाली है। अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ा-थोड़ा मैश करते हुए बस इसे हमें पकाना है दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर आप देखिए ये तैयार है। अब गैस को बंद कर लेंगे और बाहर रखकर इसे ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो एक गिलास ले लें, इसके अंदर ये अभी हमने जो बनाया आम का वो डाल दें थोड़ा सा। अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़े से आइस क्यूब्स और इसी के साथ फिर से हम ये बनाया हुआ थोड़ा सा और डालेंगे और फिर से ये आइस क्यूब्स डाल देंगे क्योंकि ठंडा ठंडा पीने में बहुत बढ़िया लगता है। और एकदम ठंडा दूध आपको डाल देना है, ऊपर से थोड़े से और आम के टुकड़े डाल देने हैं और लीजिए तैयार है ये Korean mango milk. सच्ची में ये बहुत ही टेस्टी लगता है पीने में, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, घर पे सभी को पसंद आएगा। और मुझे कमेंट सेक्शन बताएगा आपको रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.